नमस्कार दोस्तों, मैं अंकित वर्मा एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं, हिमाचल प्रदेश की आज की कैबिनेट बैठक समाप्त हो चुकी है, जिसमें कई बड़े फैसले लिए गए हैं। क्या फैसले जो है सुक्खू सरकार द्वारा लिए गए हैं, जानकारी आपको इस वीडियो में देते हैं। तो देख सकते हैं, ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ आई है। हिमाचल कैबिनेट बैठक, राज्य चयन आयोग बनेगा, 1226 पदों पर भर्ती को मंजूरी, एसएमसी शिक्षकों का मानदेय बढ़ाया। मुख्यमंत्री ठाकुर सुखविंदर सिंह सुक्खू की अध्यक्षता में गुरुवार को हुई राज्य मंत्रिमंडल की बैठक में कई बड़े फैसले लिए गए हैं। मंत्रिमंडल ने राज्य सरकार सार्वजनिक उपक्रमों, बोर्डों, निगमों, स्थानीय निकाय आदि के तहत विभिन्न ग्रुप सी पदों की भर्ती के लिए परीक्षा आयोजित करने के लिए हिमाचल प्रदेश राज्य चयन आयोग की स्थापना करने का निर्णय लिया गया। राज्य चयन आयोग भंग किए जा चुके हिमाचल प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग हमीरपुर के स्थान पर के स्थान भर्ती परीक्षाओं को संचालित करेगा। कैबिनेट ने मुख्यमंत्री लघु दुकानदार कल्याण योजना 2023 को मंजूरी दी और योजना के तहत 40 करोड़ रुपए आवंटित करने का फैसला लिया। यह यो-, योजना छोटे उद्यमियों और कौशल आधारित श्रमिकों जैसे कोबल, दर्जी, बाबर, मोबाइल रिपेयरिंग विक्रेता, सब्जी और फल विक्रेता आदि को अपने व्यवसाय के लिए ऋण प्राप्त करने के लिए बेहतर अवसर प्रदान करेगी। वहीं स्वर्ण स्वर्ण जयंती ऊर्जा नीति में संशोधन को मंजूरी दी गई है। एसएमसी शिक्षकों व अंशकालिक जलवाहकों का मानदेय बढ़ाया। मंत्रिमंडल ने एसएमसी शिक्षकों का मानदेय 1 अप्रैल 2023 से 2000 रुपये प्रतिमाह बढ़ाने का फैसला लिया। इससे 2115 शिक्षकों को लाभ होगा। इसके अलावा शिक्षा विभाग में कार्यरत दो सौ तिरासी अंशकालिक जलवाहकों का मानदेय 1 अप्रैल 2023 से उनतालीस सौ से चौतालीस सौ रुपये प्रतिमाह करने का फैसला लिया। वहीं पुलिस कांस्टेबलों के बारह सौ छब्बीस पदों को भरने की मंजूरी मंत्रिमंडल की बैठक में दी गई है, जिसमें पुरुष के आठ सौ सतारह सॉरी आठ सौ सतहत्तर पद कांस्टेबल के भरे जाएंगे, दो सौ बहत्तर महिला कांस्टेबल और सत्तावन कांस्टेबल ड्राइवर शामिल हैं। तो दोस्तों, ये थी ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।